जय गुरु जी अनंतम शुक्राना गुरु जी। आज जो गुरु जी सत्संग रिकॉर्ड करवा रहे हैं संगत जी, बहुत सारी संगत जी के मन में इतने क्वेश्चन हैं कि जब वह बात करते हैं तो कभी लगता है ये कितनी भोली संगत है जिन्हें अपने गुरु जी पर विश्वास तो है पर if and but अभी बाकी हैं जो कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। ऐसे में वह यूट्यूब पर इन प्रश्नों के उत्तर ढूंढते हैं। फिर गुरुजी कुछ संगत जी को सेवादार बनाकर सेवा करने को कहते हैं। गुरुजी कहते हैं, तू लिख तो रिकॉर्ड कर, हमारे में संगत जी ना तो ज्ञान है और ना ही दिमाग। गुरुजी का दरबार, उनका रूम, उनकी वाइब्रेशन, उनका ऑरा, उनके स्वरूप जैसे बोलते हैं तो ये पेन चलना शुरू हो जाता है। कभी सत्संग को लिखने के बाद मैं दोबारा नहीं पढ़ती। संगत जी एज it is मालिक की डिक्टेट की हुई वाणी आप तक पहुंचा पाती हूँ। इस नाचीज को इस काबिल समझा होगा मालिक ने, तभी तो यह सत्संग रिकॉर्ड कर पा रही हूँ। आप प्लीज़ इस सत्संग को थोड़ा पूरा सुनिएगा और आपको कुछ अच्छा लगे तो इसे आगे जरूर शेयर कीजिएगा। मैं तो अज्ञानी हूँ, ज्ञानी तो हमारे गुरुजी महाराज हैं संगत जी, जो सत्संग, सिमरन, सेवा करते हुए सीखा और गुरुजी ने साक्षात कुछ एक्सपीरियंस करवाए, उन्हीं को रूबरू आपके समक्ष रख पाती हूँ। जैसे एक प्यारा सा शब्द है ना, ज्ञान ध्यान किछ कर्म न जाना, सार न जाना तेरी, सब ते वड्डा सतगुरु नानक, जिन कल राखी मेरी। तो मैं ना ज्ञान जानती हूँ, ना ध्यान, ना कर्म, कुछ नहीं जानती हूँ। बस गुरु जी ने जो कहा उसी को मानते हैं। और गुरु जी के आगे एक शब्द की कुछ पंक्तियां पहले आपके साथ में शेयर करती हूँ, फिर उसके बाद अपना सत्संग शेयर करूंगी। तू सागरो रतनागरो, हाँ सार न जाना तेरी रामा, तेरी रामा। तू ठाकुरो बैरागरो, मैं जेई कण चेरी रामा चेरी रामा। तू सागरो रतनागरो हूँ सार न जाना तेरी रामा तेरी रामा। तू सागर, तेरे अंदर कितने रतन भरे हैं, तू ही ठाकुर है मेरा, मैं तेरी सार कभी ना जान पाया, ना जान पाऊंगा राम। कुछ संगत जी कहते हैं, आंटी हमें तो गुरु जी ने पहले बहुत बार ओम दर्शन, फ्रेग्रेंस दर्शन दिए, हमारे घर में अमृत वर्षा भी हुई, पर अब तो ना गुरुजी ओम दर्शन देते हैं, ना ही गुरुजी की फ्रेग्रेंस आती है और ना ही दोबारा कभी अमृत वर्षा हुई। तो क्या गुरुजी हमसे नाराज हैं? संगत जी समझ नहीं आता क्यों संगत जी गुरुजी को इन सब दर्शनों में ढूंढते हैं। अरे आप तो अपने आप को खूब वडभागी समझें जो इस जीवन में, इस मनुष्य पापी जीवन में एक बार भी गुरुजी महाराज ने आपको दर्शन दे दिए। ऐसी संगत भी है जिन्हें कभी एक बार भी दर्शन नहीं हुए। संगत जी, गुरु जी तो हमारी रूह में विराजमान हैं, हम उन्हें बाहर कहाँ ढूंढते हैं। बैठो ध्यान में सुबह सवेरे अमृत वेले में एक घंटा, ना लिव लगे तो भी बैठो, अभ्यास करो, मेडिटेशन करो। कुछ लोग प्रश्न पूछते हैं, आंटी हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, कोई कहता है अमृत वेला ज़रूरी नहीं, पर जब आप बताते हो तो हमने शुरू किया, फिर हमें ब्लेसिंग्स भी मिली, गुरुजी ने हमें पॉजिटिव भी किया, हमारा अशांत मन शांत भी हुआ, हमारे बुरे थॉट भी खत्म हो गए, सिमरन में हमारा मन भी जुड़ने लगा, हम बहुत खुश रहना शुरू हो गए। पर फिर जब हमने कहीं और से ये सुना कि गुरुजी ने तो नहीं कहा कि जल्दी उठो, पाठ करो, सिमरन में बैठो, तो संगत जी हमारा फिर अमृत वेला जैसे छूट सा गया। अब संगत जी क्या बोलूं मैं गुरुजी से? मैं गुरुजी के सामने बैठी थी, मैंने कहा गुरुजी ऐसी संगत को मैं क्या कहूं। फिर वो जब संगत जी ने कहा कि हमारा अमृत वेला छूट गया, हम फिर से नेगेटिव हो गए, तो संगत जी आपके प्रश्नों के उत्तर तो स्वयं आप ही के पास हैं।
इधर उधर उसे क्यों ढूंढ रहे हैं? यहाँ है विश्वास की कमी। अभी विश्वास ही नहीं आपका जमा, आपका अपने रब पर, अपने मालिक पर विश्वास नहीं है तो कोई क्या कर सकता है? संगत जी, जब आपका गुरु पूर्ण है तो विश्वास अधूरा क्यों? अपने गुरु जी के सामने बैठकर नहा धोकर सिमरन में बैठना, चढ़ता सूरज आपको झुककर सलाम करता है। गुरु जी उसी सूरज की चमक सुबह की पहली किरण आप पर बिखेरते हैं, तो कोई बुराई तो नहीं है ना इसमें। जल्दी उठने से हमारे सारे काम भी जल्दी जल्दी हो जाते हैं, ट्रैफिक भी नहीं होता, परमात्मा की सारी लाइंस क्लियर होती हैं, परमात्मा से हमारी रूबरू बात हो सकती है। संगत जी, एक छोटी सी बात जो मैं हमेशा शेयर करती हूँ कि जैसे कोई बच्चा रोजाना स्कूल जाता है सुबह उठकर, ये बताओ कि स्कूल की बस छह बजे क्यों आती है, स्कूल सात बजे क्यों लगता है, स्कूल का टाइम इस समाज ने दस ग्यारह बारह बजे क्यों नहीं रखा? कुछ ऑफिस आठ बजे खुल जाते हैं, वह बारह बजे क्यों नहीं खुलते? संगत जी समझो, ये बहुत सिंपल सी बात है, क्योंकि ये वो पवित्र समय होता है, यह पवित्र ध्याड़ा होता है परमात्मा से ब्लेसिंग्स डायरेक्ट लेने का। ये अमृत मंथन का समय है, ये सचखंड का प्रसाद लेने का वक्त है। इस सचखंड का अमृत लेकर अपने दिनचर्या के काम करो, फिर देखो जिंदगी कैसे खुशनुमा हो जाती है। और आप ही के कहने के अनुसार जिन्होंने अमृत वेला किया, उनकी जिंदगी में पॉजिटिविटी बढ़ी, घर की नेगेटिविटी खत्म हुई, जीवन की परेशानियों का हल मिला। तो संगत जी, मैं एक ही बात कहती हूँ कि जिसे जो अच्छा लगे वह करे, बाकी लोग जो हैं वो मना मत करें किसी को, कोई जबरदस्ती तो नहीं है ना जिससे उठा जाए। और वो भी गुरुजी को अरदास करके सो, गुरुजी हमें उठाना, तो गुरुजी आपको जरूर उठाएंगे। कई संगत जी कहते हैं हम उठ तो जाते हैं पर हम फिर सो जाते हैं। तो देखिए, आपने गुरुजी के पास अलार्म लगाया, गुरुजी ने आपको कॉल करके उठा भी दिया, पर अब एफर्ट्स तो आपको करने हैं। हम बच्चे को स्कूल भेजने के लिए उठते हैं, हमें नींद आती है, अगर हम एक दिन सो जाएंगे, दो दिन सो जाएंगे तो हमारे बच्चे की रोज छुट्टी हो जाएगी स्कूल की, वो नहीं जा पाएगा। हमारे घर वाले लोग ऑफिस नहीं जा पाएंगे, तो हमारे घर की रोजी रोटी नहीं चलेगी, हमारा बच्चा अच्छा नागरिक नहीं बन पाएगा। इसी तरह अगर हम सो जाएंगे, हम सोकर अपना जन्म गंवाएंगे। सो, नींद तो सबको बहुत प्यारी होती है, पर जो अपनी नींद का त्याग अपने प्रभु के लिए, अपने परमात्मा के लिए, अपने गुरु जी के लिए करता है, उसके तो जन्म मरण सब छूट जाते हैं। संगत जी, अपनी हाजिरी लगाकर एक घंटे की गुरु जी की क्लास को अटेंड करके फिर सो जाओ, बच्चों को स्कूल भेजो फिर सो जाओ।
कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरे दिन में इतना वक्त होता है, दोपहर में सो सकते हैं, रात को जल्दी सो सकते हैं। अब जो पूरा दिन घर में रहते हैं वो क्या करते हैं? सुबह लेट सोकर उठते हैं, लेट सारे काम होते हैं, फिर उसके बाद दोपहर में गॉसिप, टीवी, घूमना फिरना। पर इन सबसे उत्तम तो ये बात है कि अमृत वेला ही कर लिया जाए, जिसमें सारी रूहानी शक्तियां सुबह के वक्त आपकी बॉडी में विराजमान हो जाती हैं। आप सोच भी नहीं सकते, एक नव जीवन का संचार करता है अमृत वेला मंत्र जाप। बाकी किसी को कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। अब रिंकू वीर जी रोज इस पर ही चर्चा करते हैं, कौन मानता है कौन नहीं, ये हमारा काम नहीं है संगत जी। अपने प्रश्नों के उत्तर डायरेक्ट गुरु जी से चाहिए तो करिए अमृत वेला मंत्र जाप। आप जितना अपने जाप को बढ़ाएंगे, जीवन से दुखों का खात्मा होता चला जाएगा। मुझे दिया है मेरे गुरु जी ने ये अमृत वेला, सारी बीमारियों से मुक्ति, सारे दुखों से छुटकारा और एक अद्भुत शक्ति, एक नया अनोखा स्टैमिना। उम्र बढ़ने के साथ लोगों का स्टैमिना वीक होता है, पर हमारा तो गुरुजी बढ़ा रहे हैं, स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, काम करने की क्षमता बढ़ती जा रही है। गुरुजी आप जी का अनंतम शुक्राना, आप सबको ब्लेस करो। नेगेटिव लोगों से हमें दूर रखो, पॉजिटिविटी को बढ़ाओ। संगत जी, इस कलयुग में सतयुगी सब हो जाएं, पापों का खात्मा हो, अहम का नाश हो, निंदा चुगली से बचें, गुरु की बात को मानें, परोपकार दया प्रेम रखें, ईर्ष्या द्वेष जलन प्रतिस्पर्धा को अपने से दूर रखें, किसी की बात को काटे नहीं हम, सब तरफ रूहानी रूहें बन जाएं। हर कोई जय गुरुजी जय गुरुजी शुक्राना गुरुजी करे तो सतगुरु जी क्यों नहीं सचखंड में आएंगे। वह है ना, सतगुरु आए सचखंड, गए कस्तूरी वंड, मैं अभागी। साथी सारे जागे, मैं ना जागी। चिड़िया करन कलोल, कहन वाहे गुरु बोल, मैं अभागी। साथी सारे जागे, मैं ना जागी। तो संगत जी, जो उठ गया, जो उठेगा अमृत वेला वो पा लेगा, जो सोया रह जाएगा वो गवाएगा। चिड़ियां भी उठ के कलोल करती हैं, आवाज लगाती हैं, उठ जा भलिए, उठ जा भलिए रूहे, तेरा अमृत वेला तेनू बुला रहा है। और संगत जी, ये गुरु जी की कृपा गूँगे की मिठाई है, जो चखेगा उसे ही समझ में आएगी, वरना तो लोग यही कहते हैं कि गुरु जी ने नहीं कहा, पर गुरु जी के बारे में तो हम क्या कहें ना, जहाँ तक हमने जाना और हमने सुना है। गुरु जी तो दो दो ढाई ढाई बजे तक अपनी संगतों को अपने पास बिठा कर रखते थे, उन्हें दोबारा लंगर कराते थे और फिर उसके बाद उन्हें घर भेज देते थे और फिर खुद जाप में बैठ जाते थे और फिर गुरुजी पाँच छः बजे तक सिमरन में रहते थे और फिर वो सो जाते थे। तो हमें तो गुरुजी की यही एक शिक्षा मिली है। अब कोई कहे कि गुरुजी ने नहीं कहा तो मैं तो ना किसी की बात को झूठा करती हूँ, बस मैं यही कहती हूँ कि तुम्हें जो सही लगे वो करो, जो तुम्हारे मन को भाए वो करो। आपका मन करे उठने का और आपको उससे अगर फ़ायदा हो रहा है तो आप ज़रूर उस फ़ायदे को उठाओ। अगर आपको कोई नुकसान हो रहा है तो आप मत उठिए। जिस घर में अमृत वेला होता है उस घर में कभी कोई बीमारी नहीं आ सकती है। पूरे दिन का किया हुआ जाप, पूरे दिन के दस पाठ किए हुए और सुबह का अमृत वेले का एक जाप किया हुआ आपको कहाँ ले जाएगा, आप सोच भी नहीं सकते हो। सतगुरु आए सचखंड, गए कस्तूरी वंड, मैं अभागी। सतगुरु तो आए थे सचखंड सुबह सुबह और अमृत वेले में आए और कस्तूरी बांट के चले गए, पर मैं अभागी थी जो इसको इधर उधर ढूंढ रही थी और मुझे कुछ नहीं मिला, मेरे हाथ कुछ ना आया। और फिर हम खाली हाथ रह जाते हैं और फिर हम अपने दुखों की शिकायतें करते हैं, परेशानियों की शिकायतें करते हैं। आप सुबह उठकर अमृत वेला में अपने गुरु जी के आगे जल प्रसाद रखें, नहा धोकर जोत जगा कर बैठें, एक घंटा नौ मिनट का एक सौ आठ बारी वाला मंत्र जाप करें, ओम नमो शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमो शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। उससे पहले एक ओंकार की पहली पौड़ी का पाठ करें और फिर उसके बाद चाय का भोग लगाकर गुरु जी को पिलाएं, खुद पिएं और चाहे दोबारा सो जाएं। पर उसके बाद जो आपको मिलेगा आप सोच नहीं सकते हैं क्या नियामतें गुरु जी आपकी झोली में डालेंगे। सबसे बड़ी बात है गुरु जी का प्यार, गुरु जी का कनेक्शन होगा, गुरु जी के साथ डायरेक्ट वार्तालाप कर पाएंगे, गुरु जी आपके सारे प्रश्नों के उत्तर देने शुरू कर देंगे, किसी भी रूप में आकर देंगे, आपको सचखंड की सैर कराएंगे। तो क्या चाहिए, रोज सचखंड की सैर करनी है या उसे सो कर गंवाना है, है ना? क्योंकि बाकी तो जिंदगी में एंड तो यही है कि नाते रिश्ते सब बेकार हैं। तो इसी का शब्द का अगला लास्ट पैरा एक, तेरे संगी ते ऐ रिश्तेदारां, तैनू then ना आके सहारा, लैन शमशान जान, लैके शमशान जान, तिनका तोड़ वापस आन, मैं अभागी साथी सारे जागे मैं ना जागी। सतगुरु छेती छेती आओ, आके दर्श दिखाओ, पई घबरावां। जी करदा ए वापस ना जावां। सतगुरु आए सचखंड, गए कस्तूरी वंड, मैं अभागी। साथी सारे जागे मैं ना जागी, साथी सारे जागे मैं ना जागी। तो गुरुजी हम अभागे नहीं हैं, हमें अभागे नहीं बनना, हमें भाग्यवान बना दो। संगत जी हमें गुरुजी को कहना है हमें भाग्यवान बनना है, हमें अभागे नहीं बनना, हमें सो के नहीं गंवाना ये समय, हमें उठना है, अपने अमृत वेले को सच करना है, सचखंड की सैर करनी है, गुरु जी के साथ विराजमान रहना है, गुरु जी के चरणों में बैठना है, उनसे प्रीति मांगनी है, उनके चरणों की प्रीति, उनके चरणों का प्यार, उनका हाथ हमारे सर पर। और जब सुबह का एक घंटा हम गुरु जी के साथ बैठकर गुफ्तगू कर लेते हैं, उसके बाद पूरे दिन के तेईस घंटे गुरु जी हमारा हाथ कभी नहीं छोड़ते। ये मैंने अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ जो मुझे मिला है। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम शुक्राना। जो जल आप गुरु जी के सामने रखते हैं सुबह, अगले दिन 24 घंटे के बाद उस जल को उठाकर एक बॉटल में भर लें संगत जी, और उस जल को अपने घर में सबको पिलाएं। कोई बीमार हो, कोई परेशान हो, हर एक को दें। गुरु जी सबके थॉट चेंज करेंगे, सबकी नेगेटिविटी को दूर करेंगे। रोज जल भर के गुरु जी के ग्लास में रखें और उसे अगले दिन उठाकर सबको पिलाएं। जय गुरु जी। बेड पर बैठकर आपको जाप नहीं करना, ज़मीन पर कारपेट या गद्दा कोई बिछा लें, और गुरुजी का स्वरूप नहीं भी है तो कोई बात नहीं, मन में जय गुरुजी बोलें, अपने मंदिर के आगे बैठ जाएं, ऑडियो चलाएं मंत्र जाप की और उसको थोड़ा तेज़ आवाज़ में सुने ताकि आपको नींद ना आए। और फिर भी अगर आपको नींद आ जाती है तो कोई बात नहीं, बैठे बैठे अगर आप झपकी ले रहे हैं पर आपका जाप चल रहा है और उसको सुनते रहें, साथ साथ बोलते भी रहें, कोई वहम नहीं है, आंखें बंद करनी है, खोलनी है, कोई वहम नहीं है। बस ये है कि सुबह उठकर स्वच्छ कपड़े पहने और अमृत वेले के समय दो मग पानी के डालकर बैठ जाएं, क्योंकि संगत जी हमेशा एक ही बात मैं शेयर करती हूँ, नहाना तो हमें सात बजे भी होता है, आठ बजे भी होता है, तुम थोड़ा जल्दी उठ के नहा लें। आजकल तो वैसे भी कार्तिक चल रहा है, तो गुरु नानक देव जी का जन्म दिवस आ रहा है, नए साल से पहले हम शुरुआत करनी शुरू कर दें ताकि हमारे आने वाले सारे साल और हमारे घर के बच्चे और हमारे घर के हर कोई सदस्य, सारी संगत बन जाए, सब अमृत वेले से जुड़े। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम शुक्राना। संगत जी अच्छा लगे तो इस सत्संग को शेयर जरूर कीजिएगा। जय गुरु जी। जय गुरु जी, अनंतम शुक्राना गुरु जी।
आज जो गुरुजी Satsang रिकॉर्ड करवा रहे हैं संगत जी, बहुत सारी संगत जी के।